नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको जिस औषधि पेड़ के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसकी आज मैं पहचान कराऊंगा, इसको आपने अक्सर ही जंगलों में देखा होगा। हालांकि ये कम मात्रा में मिलता है, लेकिन फिर भी आपने ज़रूर देखा होगा। जो कटीले वन होते हैं उसमें ये आसानी से पाया जाता है। दोस्तों इसको आप देखिए, ये इसकी पत्तियां फूल हैं, ये बबूल के समान ही दिखने में लगती हैं, बस कांटे में अंतर होता है, इनके फलों में फूलों में अंतर होता है, लेकिन इनकी जो पत्तियां हैं वो बबूल के समान ही दिखती हैं, इसलिए इसको खैर बबूल कहा जाता है। इसको खैर, खैरवा, कत्था या फिर खैर बबूल के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। यह आपके चर्म रोगों पर, पेट रोगों पर, मुँह के छालों पर और चर्म रोगों पर विशेष काम करता है। आप इसको देखिएगा, पहचानिएगा। तो दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए हम बात करते हैं, आपको बताते हैं कि कैसे आप इस खैर का अपने रोगों को दूर करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। तो खैर की छाल को ले लें और खैर की छाल को लेकर के उसका सार बना लें, जिसको कत्था कहा जाता है, ठीक है। उसको मुँह में अगर रखने से अगर चूसते हैं तो मुँह के जो छाले होते हैं, मुँह के छाले और मुँह की सूजन ये दूर हो जाती है। या फिर आप इन पत्तियों को ले लें, ये जो पत्तियां आप देख रहे हैं, इन पत्तियों को लेकर के और तोड़ लें और उसमें बबूल की पत्तियां मिला लें। दोनों पत्तियों को मिला करके अगर आप चबाते हैं तब भी मुँह के छाले, मुँह का इन्फेक्शन, मुँह कम खुलता हो या फिर मुँह में और भी कोई समस्या हो, ये ख़त्म कर देता है। दोस्तों गले में जिनको खराश होती है, जिस तरीक़ा से भी <coughs> इस तरीक़ा से करते रहते हैं लेकिन फिर भी खराश नहीं जाती है, खांसते हैं खकारते हैं लेकिन फिर भी खराश नहीं जाती है, तो ऐसी खराश को दूर करने के लिए आप खदर का चूरन बना लें और तेल में भिगो लें। फिर गले में खराश हो तो इसे मुँह में रखने से खराश दूर हो जाती है। या फिर खैर, दालचीनी, काली मिर्च और लौंग, इन सभी की पीस करके बटी बना ले, फिर चूसने से भी खराश दूर होती है। दोस्तों ये दमा और खांसी के लिए भी बहुत ही ज़्यादा उत्तम माना जाता है। दमा और खांसी में कैसे प्रयोग करेंगे, आप इस खैर की लकड़ी को जला लें और फिर जल में बुझा बुझा कर जल को तुरंत ढक दें। इस जली लकड़ी के धुएं का सुगंध को सूंघें। इसके साथ ही सुगंध जल को पीने से खांसी में लाभ होता है। और 500 मिलीग्राम खैर छाल में के कत्था में यानी कि आप हल्दी बराबर हल्दी मिला लें, यानी कि 500 मिलीग्राम इस छाल का जो सार होता है जिसको कत्था बोला जाता है, उसमें आप बराबर हल्दी तथा मिश्री मिलाकर खाते हैं तो खांसी में विशेष लाभ करता है। ये भकंदर जैसी बीमारी में भी अच्छा काम करता है। भकंदर की अगर शिकायत है तब खैर और त्रिफला से बने 50 मिली काढ़े में 5 ग्राम घी तथा 3 ग्राम बायबिरंग का चूर्ण मिला लें और इसे अगर पीते हैं तो भकंदर में ये विशेष लाभ करता है। याद रखिएगा।
ये डायबिटीज़ में भी उपयोगी है और लिकोरिया में, गठिया रोग में भी उपयोगी है। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए 500 मिलीग्राम चूरन में 125 मिलीग्राम जीरा को मिला लें, इसे फिर अगर सेवन करते हैं तो डायबिटीज़ में अच्छा काम करता है। और लिकोरिया के जो मरीज़ है, जो आपको सफ़ेद पानी के मरीज़ हैं, वो खैर की छाल और शीशम की छाल, खैर की छाल और शीशम की छाल दोनों को मिला करके अगर काढ़ा बनाते हैं और फिर योनि को धोने, धोते हैं तथा इस जल को पीते हैं तो ये दोनों प्रकार के प्रदर, श्वेत और लाल प्रदर को ये दूर करता है। गठिया रोग की अगर समस्या है तो गठिया रोगों में भी ये अच्छा काम करता है। आप इसको पहचानिएगा, देखिएगा। गठिया रोग में जहाँ पर हड्डियों में दर्द होता है, जहाँ आम बात होता है, पूरे शरीर में गांठों गांठों में दर्द होता है हड्डियों में, गठिया रोग की अगर शिकायत हो गई है, आम बात की शिकायत हो गई है, तो ऐसे में खदर की जड़ का चूरन ले, हल्दी ले और आप बबूल की छाल ले, इन सभी के चूरन बना करके प्रयोग करें और एक से तीन ग्राम की मात्रा में अगर रोज़ाना गुनगुने जल के साथ सेवन करते हैं तो गठियों का प्रकोप, आम बात का प्रकोप ये दूर कर देता है। दोस्तों ये बहुत अच्छा काम करता है हाथी पाँव फाइलेरिया में। फाइलेरिया है, हाथी पाँव है, ऐसे में आप पुनर्नवा और नीम की छाल, खैर की छाल तथा हल्दी और भृंगराज, इन सभी को लेकर के आप सुबह शाम सेवन करते हैं अगर चूरन बना करके तो अच्छा काम करता है। और इसको गाय के मूत्र में पीस करके अगर लेपन करते हैं तो भी ये विशेष अच्छा काम करता है। जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।